Hello guys, welcome to channel Masters of Botany again and I am your friend Vinay Kumar Singh. इस वीडियो में मैं बात करने जा रहा हूँ Unit number 4 की, जो कि है cell communication and cell signalling. देखते हैं इस यूनिट से कहाँ से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं और मैं बताऊँगा क्वेश्चन का डिस्ट्रीब्यूशन इस वीडियो में। तो चलते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पे देखते हैं इस यूनिट पे जो है A B C D E करके इसके सब सेक्शंस हैं। तो यहाँ पे A B C D E इतने सब सेक्शंस हैं इनके। और मैं एक चीज़ यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि इसमें जो है सारे सेक्शंस इक्वली इम्पॉर्टेंट हैं। मीन्स जब मैं इक्वली कहूँ तो इसका मतलब आप समझिएगा कि जो क्वेश्चन है वो हर जगह से आते हैं। हर जगह से मतलब आपको पता है, मैंने आपको वेटेज बताया था सभी यूनिट्स का। तो जो यहाँ पे 5 हैं इसके सब सेक्शन, मतलब अगर इस यूनिट से 5 क्वेश्चन आते हैं तो लगभग एक सब सेक्शन ए से आएगा, एक बी से आएगा, एक सी से आएगा, एक डी से आएगा और एक ई से आएगा। ठीक है, तो ये भी मेरे हिसाब से एक मार्क्स जो है गेन करने का सबसे अच्छा यूनिट है, क्योंकि ये उतना हार्ड नहीं होता। चलते हैं, हम देखते हैं सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो है कहाँ से आते हैं। पहले हम बात करेंगे सब सेक्शन ए का, होस्ट पैरासाइट जो इंटरेक्शन है यहाँ पे। तो ये जो है यहाँ पे recognition and entry process of different pathogens like bacteria, viruses into host and plant host cells. तो आपको जैसे माइक्रोबायोलॉजी में आप पढ़ेंगे तो वहाँ पे आपको मिलेगा कि रिकग्निशन और एंट्री प्रोसेसेस क्या है। जैसे बैक्टीरिया है वो होस्ट सेल में कैसे एंटर करते हैं, वायरसेस जो है वो होस्ट सेल में कैसे एंटर करते हैं, कहाँ पे, प्लांट्स और एनिमल सेल में। What are the different ways and how they recognize their host and how they make their ways into the host cell. तो एक चीज़ ये हो गया। यहाँ से ये मैं आपको बता रहा हूँ जो ABCDE करके है, आपको पांचों जगह से, पांचों सब सेक्शन से एग्जाम में क्वेश्चन मिलते हैं। और यहाँ से जो आता है ए में, ये चीज़ वहाँ पे इम्पॉर्टेंट है जो मैंने आपको बताया। सेकेंड थिंग यहाँ पे क्या है, pathogen induced diseases in animals and plant cell. मतलब माइक्रोबायोलॉजी से आपको ये पढ़ना है। माइक्रोबायोलॉजी के लिए बेस्ट बुक क्या है, आपको अगर डिटेल में देखना है तो ब्रॉक या प्रेस्कॉट आपको देखना है, वरना जो आप पाथफाइंडर जैसे बुक्स आप यूज़ करते हैं तो वहाँ पे सारे चीज़ का लिस्ट दिया होगा, तो आपको याद करना है जो पैथोजेंस हैं वो कौन सा डिजीज़ इंड्यूस करते हैं एनिमल्स और प्लांट सेल में। ये जैसे सबसे अच्छी बात यह है कि मैच कराने को आता है, ठीक है। अगर रिकग्निशन एंड एंट्री प्रोसेस से आएगा वो स्टेटमेंट के तरीके से रहेगा, which one of these statements are true, और choose the correct options. Okay, अगर इससे आएगा pathogen induced disease in animals and plants, तो आपको मैच कराने को पूछा जाता है which bacteria और वायरसेस काज which disease, तो यहाँ से मैच कराने को आता है, ठीक है। तो यहाँ से ये दोनों चीज़ें जो है ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलते हैं सेक्शन बी पे, जो कि है सेल सिग्नलिंग, जिससे आप समझ लीजिए 99% श्योरिटी के साथ यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। आपको भी पता है जी कपल्ड रिसेप्टर्स हैं, ये सारे हैं, लोग इसको बहुत फोकस करके पढ़ाते भी हैं, ठीक है। और कुछ चीज़ें आपको यहाँ पे प्लांट फिजियोलॉजी से भी मिलेगा। सबसे अच्छी बात है CSIR के सिलेबस की, कुछ चीज़ें यहाँ पे ओवरलैपिंग है। जैसे लाइट सिग्नलिंग प्लांट जो है ये आपको प्लांट सिस्टम फिजियोलॉजी प्लांट जो आपका यूनिट है वहाँ भी पढ़ने को मिलता है। बैक्टीरियल कीमोटैक्सिस, कोरम सेंसिंग, ये सब तो आपको याद होना चाहिए। Bacterial and plant two component system, यहाँ से भी कभी कभी क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। पर जो मेन चीज़ है हार्मोन, जिसे यहाँ पे हार्मोन्स एंड their receptors इधर लिखा है, इसे आप कहाँ पे पढ़ते हैं, सिस्टम फिजियोलॉजी एनिमल में पढ़ते हैं। ओके, यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा वो है, पहली बात तो इस पर बेसिक तो क्वेश्चन आते ही आते हैं, जैसे सबसे ये है signalling through G coupled receptor, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन इस पर पूछे गए हैं। जो GPCR है आपका ये, और सिग्नल्स ट्रांसडक्शन पाथवेज होते हैं बहुत सारे, तो वो कौन कौन से हैं, सेकेंड मैसेंजर कौन कौन से हैं, और रेगुलेशन ऑफ सिग्नलिंग पाथवेज, ठीक है। ये हुआ। पहली बात तो इसका आपको बेसिक नॉलेज रखना है, और क्योंकि ये हमेशा से ही यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो रिपीट किए जाते हैं CSIR में। रिपीट का मतलब मीन्स हर बार आता है क्वेश्चन यहाँ से। तो जो क्वेश्चन यहाँ पे आता है अब बेसिक नहीं पूछा जाता, आप इतनी जानकारी आप रखेंगे उसके बाद इस पे आपको क्वेश्चन बना के दिया जाता है। मीन्स ऐसी ऐसे सिचुएशन है, आप बताइए उसमें क्या होगा, या ये ख़राब कर दिया जाए, वो ख़राब कर दिया जाए, ठीक है। या आपको कोई चार्ट या ग्राफ दे दिया, बोलो बताइए यहाँ पे क्या हो रहा है, और या इस ग्राफ या चार्ट के बेसिस पे कौन सा स्टेटमेंट ट्रू रहेगा। तो ये चीज़ें हैं यहाँ से इंपॉर्टेंट। चलते हैं सबसेक्शन सी पे। सेलुलर कम्युनिकेशन से भी बहुत इजी क्वेश्चन पूछा जाता है, और ये लगभग हर साल यहाँ से क्वेश्चन आए हैं, आप पेपर देखेंगे। ओके, तो यहाँ पे देखते हैं रेगुलेशन एंड हिमेटोपोइसिस, ये आपको सिस्टम फिजियोलॉजी एनिमल में आप पढ़ सकते हैं। General principles of cell communication है, देखिए यहाँ पे ये जो है, यहाँ पे cell adhesion and role of different adhesion molecule, gap junction, extracellular matrix, integrins, ठीक है, ये यहाँ पे इतनी चीज़ें। न्यूरोट्रांसमिशन जो है वो आप सेक्शन बी में पढ़ चुके होते हैं, वहाँ पे भी मतलब इस कह लीजिए आप ओवरलैपिंग है, तो आप ध्यान देंगे तो बहुत चीज़ें ओवरलैपिंग है, आपके प्रिपरेशन में आपको देखने को मिलता है। सिलेबस बड़ा है लेकिन बहुत चीज़ें ओवरलैपिंग है, मैं आपको दिखाऊंगा। दो चीज़ें आपको यहाँ पे बताया मैंने, लाइट सिग्नलिंग प्लांट्स जो है वहाँ पे आपको मिलेगा, फिर hormones and their receptor system physiology animal में आप पढ़ते हैं। इधर आप देखेंगे regulation of haematopoiesis system physiology animal में पढ़ते हैं, और न्यूरोट्रांसमिशन जो है आप ये यूनिट नंबर 2 में पढ़ते हैं। तो यहाँ का जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है सेल एडिशन जो है, role of different adhesion molecule, अलग अलग टाइप के एडिशन मॉलिक्यूल है, उनकी प्रॉपर्टी आपको जानना होगा। जैसे कौन है जो सेल टू मैट्रिक्स जो है वो करते हैं, जंक्शन बनाते हैं, कौन से हैं जो cell to cell junction create करते हैं। और इससे भी जो आपका आता है मैच कराने को आता है, बहुत बार जो क्वेश्चन आए हैं आप क्वेश्चन पेपर में देखेंगे तो वो मैच कराने वाले आए हैं। चलते हैं हम डी पे, जो कैंसर है यहाँ से भी क्वेश्चन हर बार पूछा जाता है। सेलुलर कम्युनिकेशन, कैंसर, ये दोनों तो मस्ट हैं, यहाँ से क्वेश्चन आते ही आते हैं। तो जेनेटिक रीअरेंजमेंट यहाँ से बहुत कम पूछा गया है। ऑन्कोजीन्स, ट्यूमर सप्रेसर जीन्स, ये बहुत है, इनकी प्रॉपर्टी आपको ध्यान रखना है। ट्यूमर सप्रेसर जीन, यहाँ पे एक दो चीज़ें और है, gain of function and loss of function mutation का क्या कैरेक्टर होता है, क्यों कहते हैं इसे, ये आपको जानना होगा। ठीक है, कैंसर और सेल साइकिल कैसे रिलेटेड है, देखिए इससे भी बना के, क्योंकि ये बहुत बार पूछा जाता है, तो जो क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आता है उसको अब अलग ढंग से क्वेश्चन पूछा जाता है, मतलब उसके बेसिस पे आपको कुछ दे देंगे कि ये जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस का बैंड है, ऐसे ऐसे ये प्रोटीन है, बताइए। मतलब एक पेशेंट को कैंसर है, ऐसा ऐसा सिचुएशन है, ये कुछ जीन्स हैं जो ज़्यादा एक्सप्रेस हो रही हैं, उसके बेसिस पे आपको बताना है, तो आपको देखना है। इसीलिए आपको एग्ज़ाम में लगता है कि जो हमने पढ़ा है हम क्वेश्चन नहीं कर पा रहे हैं उसके बेसिस पे। प्रॉब्लम वहीं पे ये होती है कि आप क्वेश्चन तो पढ़े होते हैं, उसके बेसिस पे आप रिलेट नहीं कर पाते। जैसे कैंसर में बहुत सारे जीन्स हैं जो अफेक्टेड होंगी कैंसर से, कुछ का जैसे कुछ आपसे कोई क्वेश्चन पूछ लेगा कि एक पेशेंट को कैंसर है, वो एक जो रिसर्चर है वो अपना ड्रग जो है जो कैंसर को रोकता है, वो अपना ड्रग जो है टेस्ट करना चाहता है, तो वो उसने ड्रग जब दिया उस पेशेंट को, तो कौन कौन उस दोनों का, एक कैंसर पेशेंट का और ड्रग देने के बाद का, दो आपको प्रोफाइल दे देगा, जेल प्रोफाइल दे देगा, बोल रहा है ये प्रोटीन एक्सप्रेस हो रही थी पहले वाले में, कैंसर पेशेंट वाले में, उसके बाद जब उसको ड्रग दिया गया ये एक्सप्रेशन प्रोफाइल मिला, अब आप बताइए कि इसमें हो क्या रहा है, और आप कंफ्यूज हो जाते हैं। तो वो चीज़ें आप ध्यान में रखेंगे कि कैंसर से रिलेटेड जीन्स कौन कौन से हैं, किसका एक्सप्रेशन कैंसर होने पे होगा और किसका एक्सप्रेशन अगर हम ड्रग देते हैं तो जो कैंसर अफेक्टेड जीन्स हैं वो रुक जाएंगी। तो समझ लीजिए इससे वही सारी चीज़ें आती है।
ठीक है। पॉप्टोसिस देखिए यहाँ पे है, आपको ये भी 2-3 बार मिलेगा। यूनिट नंबर कौन सा है, 5 है, डेवलपमेंटल बायोलॉजी का जो पार्ट है वहाँ भी आपको देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट है। दो चीज़ें, ऑन्कोजीन्स ये और tumour suppressive gene, cancer and cell cycle, यहाँ से भी जो है क्वेश्चन बना के आता है, तो ध्यान दीजिए यहाँ से क्वेश्चन बना के ज़्यादा पूछा जाता है। सेल सिग्नलिंग जब आप पढ़ेंगे और ये जो सबसेक्शन बी है, सबसेक्शन डी है, यहाँ से बना के क्वेश्चन पूछा जाता है, इसीलिए आपको देखने में वो चीज़ें अलग लगती है और आप बहुत बार छोड़ भी देते हैं। अब बात करते हैं ये कि जो कि टोटली आप कह सकते हैं इसको इम्यूनोलॉजी बोल सकते हैं। तो cells and molecule involve in innate and adaptive immunity, ये कॉमन चीज़ें हैं। एंटीजेंस क्या है वो कॉमन चीज़ें हैं, एंटीजेनिसिटी और इम्यूनोजेनिसिटी भी कॉमन है। B and T cell apoptosis, structure and function of antibodies molecule, ये जो भी चीज़ें मैं आपको यहाँ पे मार्क नहीं कर रहा हूँ, इसका नहीं मतलब है कि आप छोड़ के जाइएगा, बिना उसके आपके कॉन्सेप्ट सेट नहीं होगा और सारी चीज़ों पे, तो वो तो आपका जर्नल है, वो आप पढ़ ही के जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे ये देखिए मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ जो है ये इम्पॉर्टेंट है, एंटीबॉडी एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन ये उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। MSC molecule important है, इसका कभी कभी कैरेक्टर पूछ लिया जाता है। Antigen processing and presentation important है, ठीक है। Activation and differentiation of B T cell, इसका भी आपको कैरेक्टर देखना है, बी सेल का क्या कैरेक्टर होता है, टी सेल का क्या कैरेक्टर होता है। B and T cell receptors भी बहुत इंपॉर्टेंट है, रिसेप्टर, ठीक है। Primary and secondary immune modulation जो है ये भी इम्पॉर्टेंट है। The complement system, toll like receptor, complement system से भी कभी कभी क्वेश्चन पूछा गया है। कैरेक्टर ही सारे का, बस आप जर्नल आपको पढ़ना है, कॉम्प्लीमेंट सिस्टम है क्या, कौन कौन से कॉम्प्लीमेंट सिस्टम के टाइप है, उसका क्या वो रोल है। हाइपर सेंसिटिविटी भी पूछ लेता है, ये भी कई टाइप के होते हैं, बस आपको डीप में नहीं पढ़ना है, इसका जर्नल ही पढ़ना है, उसका कैरेक्टर क्या होता है आप आराम से कर लेंगे, ठीक है। कोजेनाइटल एंड एक्वायर्ड इम्यूनोडेफिशिएंसीज और वैक्सीन जो है यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा गया है। तो ये सारी चीज़ें आपको जर्नल में पढ़ने से, MSC molecule है तो उसका कितना टाइप है और दोनों का बेसिस क्या है क्लासिफिकेशन का, क्यों दो टाइप में है, दोनों का कैरेक्टर होगा, ऐसे सब में कॉन्जेनाइटल एंड एक्वायर्ड इम्यूनोडेफिशिएंसीज जो है उसमें दोनों में डिफरेंस क्या है। और वैक्सीन है, वैक्सीन के भी कई टाइप्स है, तो बस आपको टाइप पूछना है, कभी मैथ्स करने वाला पूछ लेगा, कभी स्टेटमेंट में देके कैरेक्टर पूछ लेगा, ठीक है। तो वही आपको बताना है। ये रहा सारा चीज़ें जो मैंने येलो से कर रखी हैं, ये इसके समझ लीजिए मस्ट रीड यहाँ पे टॉपिक्स हैं। और मैंने आपको हमेशा से मैं बता रहा हूँ कि क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के लिए दूसरी बुक्स पे ध्यान मत दीजिए जहाँ पे आपको बहुत लो लेवल के क्वेश्चन दिए गए हैं या बहुत ही टफ लेवल के क्वेश्चन दिए गए हैं। आप उसी को सॉल्व करते हुए आपका सारा टाइम बीत जाता है। तो केवल जो CSIR के पीछे के क्वेश्चन पेपर्स हैं उस पर जाइए। और ये जो मैंने आपको बुक दिया था CSIR UGC joint NET JRF examination life sciences वाला, इसमें सारे क्वेश्चन हैं। और लास्ट में पेज नंबर 292 पे यहाँ पे जैसे यहाँ पे एक टॉपिक है which unit is most important and type of question they ask based on the recent question paper analysis. तो यहाँ पे आप जाएंगे, ये देखिए जून 2016 से लेके दिसंबर 2018 के क्वेश्चन पेपर हैं। और यहाँ पे दिया गया है Unit number 4 जो आपका है, ये देखिए CCCS से रिप्रेजेंट किया गया है। सेक्शन बी में कौन कौन से क्वेश्चन थे और इधर जो CCCS है यहाँ पे कौन कौन से क्वेश्चन आए थे। तो ऐसे सारे पेपर के लिए दिसंबर 2016 में आप देखेंगे तो यहाँ पे है CCCS, ये देखिए ये इतने सारे क्वेश्चन सेक्शन बी में आए थे और इतने सारे क्वेश्चन सेक्शन सी में आए थे। ऐसा ही नेक्स्ट पेपर है यहाँ पे जून 2017 का, यहाँ भी ये जो CCS है वो आप देखेंगे क्वेश्चन पेपर में मिला लेंगे। ये सारे जो क्वेश्चंस हैं ये आपके Unit number 4 से आए हुए थे, ठीक है। और सारे पेपर्स हैं यहाँ पे और बुक जो है इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मैं डाल देता हूँ। चलता हूँ मैं, अब आपसे मिलूँगा यूनिट नंबर 5 में। Thank you for watching this video.